हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज के इस video में मैं आप लोग के साथ में शेयर करूंगी कि आप 4 Tucks Blouse mein tucks की marking kaise kar सकते हैं। यहाँ पर ब्लाउज़ की कटिंग मैंने कर ली है, इसके बैक पार्ट की कटिंग एंड स्टिचिंग का वीडियो भी मेरे चैनल पर है, आप एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर मैंने एक पार्ट ले लिया है फ्रंट पार्ट में से और यहाँ पर अब हम मार्किंग शुरू करेंगे। यहाँ पर पहले मैं हुक आई के लिए हाफ हाफ इंच पर निशान लगा लूँगी और उसके बाद मैं स्केल से एक सीधी लाइन बना लूँगी। अब इसके बाद में मैं आपको एक बार बता देती हूँ इसके मेजरमेंट। तो यहाँ पर शोल्डर है साढ़े पाँच इंच और यहाँ से देखिए हाफ इंच मैंने शोल्डर डाउन किया था, तो यहाँ पर जो आर्म होल है वो है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इस तरीके से मैंने इसकी कटिंग की हुई है। यहाँ पर ये इसमें जो चेस्ट साइज़ है वो थर्टी एट इंच है। आप चाहे तो यहाँ पे फिटिंग का निशान लगा सकते हैं, जैसे कि चेस्ट का चौथा भाग हो जाएगा साढ़े नौ इंच, तो मैं यहाँ पर साढ़े नौ इंच पर एक निशान बना रही हूँ। अब यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे टक्स की, तो यहाँ से मैं ले रही हूँ साढ़े तीन इंच। आप साढ़े तीन इंच या थ्री पॉइंट एट इंच भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने एक निशान बना लिया है और उसके बाद से देखिए मैंने जो टक्स लिया है वो ढाई इंच लिया है। मैंने जब कटिंग की थी तो मैंने ढाई इंच लिया था, क्योंकि चेस्ट है थर्टी एट इंच तो पफ थोड़ा अच्छा चाहिए है, उसके लिए आप यहाँ पर ढाई इंच लीजिए। और उसका सेंटर निकालने के बाद में साढ़े तीन इंच जो हमने मार्क किया उसके दोनों साइड हमें निशान लगा लेना है। अगर आप अच्छा पफ चाहते हैं तो आपको कम से कम ढाई इंच लेना होगा। अब इसके बाद में देखिए मैं यहाँ पर डॉट पॉइंट का निशान लगाऊंगी, तो डॉट पॉइंट मेरा साढ़े दस इंच है, हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे तो हो जाएगा ग्यारह इंच। तो यहाँ पर ग्यारह इंच पर मैंने एक निशान बना लिया है और जितना भी आपका डॉट पॉइंट है उसमें हाफ इंच प्लस करना है आपको। यहाँ से अब आप देख सकते हैं, अगर आप ऊपर से नहीं मार्किंग करते हैं तो नीचे से भी आप ले सकते हैं, तो आपको ढाई इंच लेना होता है नीचे से। तो यहाँ पर ढाई इंच पर मैंने एक निशान बना लिया है और उसके बाद में देखिए यहाँ पर मैं इस तरीके से इन निशानों को मिला लूँगी। अब इसके बाद में मैं यहाँ पर मार्किंग करूँगी नेक की। तो नेक की लेंथ आप जितनी भी रखना चाहे रख सकते हैं। मैं यहाँ पर रखने वाली हूँ साढ़े छः इंच, तो यहाँ पर मैं साढ़े छः इंच पर एक निशान बनाऊंगी इस तरीके से। और फिर मैं लूँगी नेक विड्थ का निशान, तो नेक की विड्थ मैं यहाँ पर रख रही हूँ ढाई इंच, तो यहाँ पर ढाई इंच पर एक निशान बनाऊंगी। नीचे से मैं इसकी चौड़ाई लूँगी तीन इंच और यहाँ पर मैं तीन इंच पर एक निशान बना के इस तरह से बॉक्स जो है एक तैयार कर लूँगी। बॉक्स तैयार करने के बाद में आप कोई भी शेप चाहे वो बना सकते हैं। यहाँ पर मैं राउंड शेप बनाऊंगी, तो यहाँ पर मैं राउंड शेप की मार्किंग कर लूँगी। अब यहाँ पर देखिए जो नेक का मैंने निशान लगाया है उसके नीचे से मुझे सेंटर लेना है। यहाँ पर सेंटर का एक निशान लगाऊंगी। बहुत ही आसान तरीका शेयर कर रही हूँ मैं आप लोग के साथ में। अगर आप बिगनर हैं तो भी इस तरीके से निशान लगाकर आप इस ब्लाउज़ को तैयार कर सकते हैं। और तीन इंच मैं इसकी लेंथ रखने वाली हूँ इस वाले टक्स की।
और इसके बाद में देखिए ये दो टक्स मेरे रेडी हो चुके हैं। अब इनके बाद में मैं इन दोनों के बीच का डिस्टेंस देखूंगी कि कितना है। तो मेरा देखिए दो इंच में एक लाइन कम जितना आ रहा है, तो मैं यहाँ पर एक लाइन कम लूँगी दो इंच में और वहाँ पर एक निशान बना लूँगी। अब उस निशान को हमें कमर के साइड मिलाना होता है, तो इस तरीके से कमर के साइड एकदम नीचे नहीं मिलाना है आपको, तकरीबन एक से डेढ़ इंच ऊपर आपका आना चाहिए निशान, वहाँ तक मिलाना है। अब इसके बाद में देखिए यहाँ पर फिर से हम उतना ही डिस्टेंस लेंगे, यानी कि दो इंच में एक लाइन कम जितना। तो दोनों साइड से आप एक बार डिस्टेंस को नाप लीजिएगा कि आपका सेम आ रहा है या नहीं आ रहा है, और थोड़ा बहुत आप आगे पीछे कर सकते हैं। अब उसके बाद में इसे हम मिला लेंगे आर्म होल के साइड में। तो इस तरीके से हमारे चारों जो टक्स है उनकी मार्किंग हो चुकी है। तो मार्किंग हमारी हो चुकी है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। सारी मार्किंग होने के बाद में हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम बड़ा वाला जो टक्स है उसकी स्टिचिंग करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं पहले इसे स्टिच करूँगी, इसके बाद मैं बाकी तीनों जो टक्स है उन्हें स्टिच कर लूँगी। तो जो हमारा एक टक्स होता है जो हमारे आर्म होल के पास आता है उसे हम थोड़ा सा ज़्यादा दबा के स्टिच करेंगे, बाकियों को हम कम दबाकर स्टिच करेंगे। इस तरीके से अगर आप स्टिचिंग करते हैं और मार्किंग करते हैं तो आपके ब्लाउज़ में पफ बहुत अच्छा आएगा और फिटिंग भी बहुत अच्छी आएगी आपके ब्लाउज़ की। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। और इस तरीके से देखिए ये सारी स्टिचिंग मेरी हो चुकी है और आप पफ देख सकते हैं कि कितना अच्छा आया है और इसकी फिटिंग भी बहुत अच्छी आती है। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा। Thank you for watching.